यह कहानी ज़िंदगी की ज़रूरी बात सीखा देगी, जो कि दिमाग हिला देने वाली कहानी। पुराने समय की कहानी है। एक राज्य था। एक दिन गुप्तचरों ने सूचना दी कि पड़ोसी राज्य हम पर हमला करने वाले हैं। गुप्तचरों ने बताया कि खबर एकदम पक्की है। सिर्फ़ तीन दिनों के भीतर पड़ोसी राज्य अपने विशाल सेना के साथ हम पर हमला कर देगा। और उनकी सेना इतनी बड़ी है कि उनका सामना करना बहुत मुश्किल है। वह बेहद चिंतित हो गया और परेशान हो गया। राजा ने तुरंत सभा बुलाई और सभी लोगों से सलाह मांगी कि अब हम लोगों का मरना तय है। अगर किसी व्यक्ति के पास कोई सुझाव है तो बता सकता है। कोई स्ट्रेटेजी है तो बता सकता है। राजा के चतुर मंत्री ने कहा, अब जब जान पर बात आ गई है तो इसका एकमात्र उपाय है कि हमें आज ही अभी इसी वक्त पड़ोसी राज्य पर हमला कर देना चाहिए। राजा बोला, मंत्री जी, हमारी सेना बहुत छोटी है। हम उनका मुकाबला कैसे कर पाएँगे? मंत्री बोला, पड़ोसी राज्य अभी युद्ध के लिए तैयार नहीं है। अभी उस राज्य पर हमला कर दे तो संभल नहीं पाएँगे और हमारे जितने की कुछ संभावना बनेगी। वैसे भी हम पर हमला होने वाला है। वो इतनी विशाल सेना है। हम यूँ ही मरने वाले हैं। वो वैसे भी हमें तीन दिन बाद मारने वाले हैं। तो क्यों ना कुछ न करने से हम ये कर सकते हैं। राजा को बात थोड़ी अच्छी लग गई। उसने तुरंत अपनी सेना को तैयार होने का आदेश दिया और उस राज्य के नागरिक भी सेना के साथ जुड़कर युद्ध में चले गए। पड़ोसी राज्य जो था, वहाँ तक पहुँचने से पहले एक पुल पार करना होता था। एक पुल था। तो जैसे ही वो सेना पुल पार करके उस राज्य में घुस गए तो राजा ने कहा, हम अपने पड़ोसी राज्य में घुस चुके हैं। ये जो पुल है, इस पुल को जला दो और जलाने के बाद सेना को बोल दिया, हमारे पास में अब और कोई ऑप्शन नहीं सिवाय लड़ने के। अब हम या तो लड़के जीत ले या फिर हम यहाँ पर मर जाएँ। हमारे पास भागने का कोई ऑप्शन नहीं है। सभी सैनिक अपनी पूरी क्षमता के साथ में लड़े और पड़ोसी राज्य की बड़ी सेना को उन्होंने हरा दिया। इस एटीट्यूड के साथ में कि हमारे पास में कोई और ऑप्शन ही नहीं है। इस कहानी का मैसेज है, जब आपके पास में plan B नहीं होता है, आपके पास में सिर्फ़ प्लान ए होता है, तब उसके पूरे होने की संभावना बहुत अधिक होती है। जब आपके पास में रास्ता सिर्फ़ एक होता है कि ये अगर नहीं किया तो मर जाएँगे, बर्बाद हो जाएँगे, तो संभावना बढ़ जाती है उसमें कामयाब होने की। हर कामयाब इंसान का एक वक्त आता है।
जब उसको लगता है कि अब अगर मैंने कुछ नहीं किया तो बर्बाद हो जाऊंगा, और वो कर लेता है। यही कुछ जिंदगी से सीखने की बातें हैं। वक्त अच्छा आए या बुरा, जिंदगी में लड़ते रहना चाहिए, जिंदगी में संघर्ष को उत्तर देते रहना चाहिए। तो ये थी कुछ जिंदगी में सीखने वाली बात। If you like this video please give like and subscribe to my channel.